Hello traders and welcome to the studio members. Three screen trading setup का आखिरकार लोग यूज़ क्यों करते हैं, आज को जो अपना ये वीडियो इसके ऊपर हम लोग इसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि थ्री स्क्रीन ट्रेडिंग सेटअप का इंपॉर्टेंस ऐसा क्यों होता है। यहाँ पर हम लोग जैसे कि लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था वहाँ पर हमने आपको बताया था कि अगर हम मल्टीपल स्क्रीन का इसके अंदर यूज़ करना चाहें तो यह हमें ऑप्शन देता नहीं है। यहाँ पर प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने का ऑप्शन आ जाता है, अपग्रेड कीजिए तो उसके बाद में आप एट फोर या जितने भी स्क्रीन है इस पर आप यूज़ कर सकते हो। अगर इन्वेस्ट नहीं करना चाहते आप इसके ऊपर या फिर अपने प्लान्स को अपग्रेड नहीं करना चाहते तो किस तरह से आप मल्टीपल स्क्रीन्स का यूज़ करोगे, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। और मल्टीपल स्क्रीन यूज़ करने का आखिरकार यूज़ क्या है, क्या ऐसा तो नहीं है सिर्फ आप शो ऑफ में या फिर अच्छा लगता है बस इसीलिए मल्टीपल स्क्रीन रख ली, जबकि शुरुआत में पंद्रह बीस मिनट आधे या एक घंटे तक तो आपने देखा और उसके बाद में फिर एक ही मॉनिटर के ऊपर आपका ध्यान शिफ्ट हो गया, बाकी आपका बिजली का बिल जा रहा है <laughs> तो दो स्क्रीन आपकी खाली ही चल रही हैं। तो ये मालूम होना चाहिए ना कि थ्री स्क्रीन का आखिरकार यूज़ क्या है, कैसे हम लोग इसका यूज़ करेंगे। तो आज के इस वीडियो में पूरा एक लॉजिक समझेंगे थ्री स्क्रीन या फिर यूँ कहें कि मल्टीपल स्क्रीन्स का यूज़ क्या होता है। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, बिकॉज इतनी मेहनत करने के बाद आपसे हमारी एक्सपेक्टेशन सिर्फ और सिर्फ इतनी है कि आप वीडियो देखने के बाद उसको लाइक या फिर कमेंट्स ज़रूर करोगे। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहली बार किसी एक बुक में जब हमें थ्री स्क्रीन ट्रेडिंग सेटअप का नाम मिलता है, सबसे पहली बार थ्री स्क्रीन ट्रेडिंग सेटअप के ऊपर जो जिक्र किया डॉक्टर अलेक्जेंडर एल्डर की अपनी बुक है trading for a living, I hope कि आप लोगों ने पढ़ी होगी। ट्रेडिंग साइकोलॉजी, money managment और ट्रेडिंग टैक्टिक्स के ऊपर काफ़ी अच्छी और डिटेल्ड बुक है, आप चाहो तो पढ़ो, काफ़ी कुछ इसके अंदर आपको नॉलेज मिल सकती है। और अगर हम सही हैं तो यही वो पहली बुक है जिसमें इस टॉपिक को इतना डीपली परिभाषित, आप कह सकते हो कि परिभाषित किया गया। नेक्स्ट स्टेप में डॉक्टर अलेक्जेंडर ने इन तीनों टॉपिक्स को, थ्री स्क्रीन्स को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। First is tide, second is wave and third is ripple. Tide wave ripple क्या है, इस कॉन्सेप्ट को पहले समझिए। रिपल में हम लोग रखते हैं हायर टाइम फ्रेम को, वेव में रखते हैं लोअर टाइम फ्रेम को एंड थर्ड में रखते हैं lower to lower time frame. ये तीन टाइम फ्रेम हो गए बेसिकली। इसका कंसेप्ट क्या है कि किसी भी अगर स्टॉक हमें ट्रेड करना है तो सबसे पहले हम उसको देखते हैं। आज के एग्जाम्पल के लिए जो चीज़ हम देखेंगे कि हमारा एक टाइम फ्रेम होगा हायर टाइम फ्रेम। अब just for example higher time frame में हम लोग रख देते हैं आवरली टाइम फ्रेम को, सेकंड लोअर टाइम फ्रेम में रख देते हैं हम लोग फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम को एंड थर्ड पर रख देते हैं lower to lower time frame, यानी कि फिफ्टीन मिनट से भी छोटा टाइम फ्रेम हमारा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। तो इस तरह से टाइड वेव रिपल यानी कि higher lower and lower to lower time frame, hourly fifteen minute और फाइव मिनट। आई होप कि टाइड वेव रिपल आपको समझ में आएगा। टाइड में फिर से देखिए, टाइड में हायर, वेव में उससे कम और रिपल में उससे भी कम। अब होता क्या है इसमें कि तीनों ही स्क्रीन्स पर हम ये तीनों ही टाइम फ्रेम्स अपने लगा करके रखते हैं। अब आवरली पर क्या होगा कि मेरी फर्स्ट आवर की कैंडल है, फर्स्ट आवर का हमने वेट किया, अब फर्स्ट आवर में हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा लो तोड़ रहा है, फर्स्ट वाली कैंडल का लो ब्रेक हो रहा है। सेम चीज़ को हमने जाकर के देख लिया सीधे 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, यानी कि 15 मिनट्स पर भी प्राइस क्या करे, अगर आवरली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर एक कैंडल बनी तो 15 मिनट पर बेसिक सी बात है कि यहाँ पर हमारी 4 कैंडल्स बनेगी। अब इन 4 कैंडल्स के बनने के बाद में आवरली टाइम फ्रेम पर इन कैंडल्स का भी ब्रेकआउट हो रहा है। अब जब इन सभी कैंडल्स का ब्रेकआउट हमें डाउन साइड की तरफ दिखेगा, यानी कि क्या हुआ कि आवरली पर भी प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है एंड 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमारा नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर रहा है। मतलब एक स्क्रीन में हमारा आवरली का टाइम फ्रेम चल रहा है और सेकंड स्क्रीन में मेरा 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम चल रहा है। इसके बाद में रिपल की बारी आती है। रिपल का मतलब कि lower to lower time frame, एक रेंज अगर प्राइस ने बनाई हुई है इस तरह से करते हुए काफ़ी सारी इसके अंदर कैंडल्स आपकी बनेंगी, up and down up and down आपको दिखेगा। तो जो जिस स्क्रीन पर हमें अपनी एंट्री लेनी होती है, जो बेसिक स्क्रीन होती है हमारी मेन स्क्रीन, उसके ऊपर हम लोग रिपल टाइम फ्रेम का यूज़ करते हैं। यानी कि यहाँ से भी अगर हमें डाउन साइड के मोमेंटम्स दिख रहे हैं तो होता क्या है कि तीनों ही टाइम फ्रेम्स पर सेम हरकत हो रही है। इससे ट्रेडिंग की जो हमारी एक्यूरेसी होती है वो इंक्रीज होती है। रैंडमली हम लोग कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते, उस ट्रेड में जाने अनजाने हम एक सही एनालिसिस का यूज़ कर रहे होते हैं। आई होप कि छोटा सा जो कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आया। ये तो बात हो गई जबकि किसी स्टॉक को हम टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अपनी स्क्रीन पर हमने डिवाइड कर दिया। अब इसके बाद में सेकंड आता है कि मान लीजिए आपके पास ऑटो सेक्टर को आप ट्रेड करना चाहते हो और आपके पास टाटा मोटर है। अब टाटा मोटर भी हो गया, आपने एक स्क्रीन पर मारुति का स्टॉक लगा दिया और तीसरे पर आपका ऑटो सेक्टर चल रहा है। तो आप देख रहे हो कि जब ये तीनों ही चार्ट्स एक डायरेक्शन में शो अपना जो मोमेंटम है वो शो करेंगे, या फिर किसी एक स्टॉक के अंदर जो आपने ट्रेंड डिफाइन किया है वो आपको शॉर्ट सेलिंग करना है। अब टाटा मोटर भी आपको शॉर्ट सेलिंग शो कर रहा है यहाँ पर, टाइम फ्रेम आपका जो भी हो। इसके बाद में हम मारुति को भी देख रहे हैं, बिकॉज मारुति भी एक हाई वेटेज स्टॉक है ना ऑटो सेक्टर का। टाटा मोटर्स का क्या मूव होगा बहुत बारी मारुति पर डिपेंड हो जाता है कि मारुति जिस तरह का मूव कर रही है लगभग लगभग same to same move, same to same नहीं बोलेंगे, लगभग लगभग मिला जुला मूव आपका टाटा मोटर कर देगा। तो एक तरह से हमें मारुति का भी यहाँ पर कंफर्मेशन मिल गया। और सेम चीज़ यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ऑटो सेक्टर को भी देख ले रहे हैं कि ऑटो सेक्टर भी हमारा लो ब्रेक कर रहा है और जो मेरा मारुति का स्टॉक है ये भी लो ब्रेक कर रहा है और टाटा मोटर्स के अंदर तो हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना ही है और टाटा मोटर्स के अंदर तो हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना ही है। तो जब यहाँ पर यानी कि तीनों ही स्क्रीन्स पर हमें सेम प्राइस एक्शन दिखते हैं, सेम प्राइस एक्शन, तब हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर देते हैं। अभी हमने बोला ना आपकी एक्यूरेसी इससे बढ़ जाए तो अच्छी तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये तो बात हो गई कि मल्टीपल स्क्रीन्स अगर आपको यूज़ करनी है तो। अब इससे पहले भी हमने क्या बताया था आपको, अब अगर हमें यूज़ करना है मल्टीपल स्क्रीन्स तो हम किस तरह से यूज़ करेंगे। ये जितनी भी ड्राइंग्स इनको सबको रिमूव कर देते हैं। अब आ जाते हैं मल्टीपल स्क्रीन्स यूज़ करने के लिए। तो देखिए यहाँ पर गए, हमने सोचा कि चलिए आज हम 3 स्क्रीन्स लगाते हैं, बट ये अपग्रेड मांग रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए हमने यहाँ पर पहले से ही इस वाले सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके रखा हुआ है और ये चल रहा है, रनिंग में है।
अब क्या करना होगा?
ओके, अब देखिए होता क्या है, एक तरह से ये हैक है। हैक इन द सेंस कि एक टेक्निक है जब मल्टीपल स्क्रीन को हम लोग यूज़ करेंगे, क्योंकि गूगल क्रोम के अंदर ये आपको फैसिलिटी मिलती नहीं, सुविधा नहीं मिलेगी। तो सिंपली आप यहाँ पर अपने गूगल ब्राउज़र पर जाओगे एंड यहाँ पर आ जाने के बाद में हम लोग TradingView को सर्च कर लेंगे। अब TradingView का चार्ट हमें ओपन करना है, सेम प्रोडक्ट्स में आ जाएंगे, चार्ट्स पर क्लिक कर देंगे। ये एक प्रीमियम फैसिलिटी जो हम लोग free में यूज़ करने वाले हैं। हमारे एक मेंबर हैं जीवनदीप, जीवनदीप जी ने आज से करीब तीन दिन पहले हमें ये चीज़ बताई थी कि इस तरह से अगर हम लोग करते हैं, उनके चैट्स पे अगर हो पाएगा तो आप लोगों को हम शो कर देंगे। अगर हम ऐसे करेंगे तो आप लोगों को हेल्प हो जाएगी और काफ़ी अच्छा लगा जिस वजह से हम आप लोगों के साथ इसको शेयर कर रहे हैं। अब जैसे वोल्टास का ये चार्ट हमारा ओपन है, अब एक तरह से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर गए और इसको क्लोन कर लेंगे। आपको जितनी क्लोनिंग करनी है क्लोन कर लीजिए। अब ये तीन स्क्रीन में या तीन टैब क्लोन हो गए। कंट्रोल प्रेस कर लीजिए, वन टू और थ्री। जितने जितने भी क्लोन आपके जो पार्ट्स हैं या जितने भी क्लोन चार्ट्स हैं, एक स्क्रीन पर जब आपको उसको देखना है तो ऊपर में जाकर के राइट क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए टाइल थ्री टैब लिख करके आ रहा है। टाइल थ्री टैब पर जब आप जैसे ही क्लिक कर दोगे ये ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं, एक दो और तीन, ये तीन की तीन स्क्रीन आपके पास आ गई। अगर ऑप्शन समझने में कुछ प्रॉब्लम हो तो वीडियो रिवाइंड करके देख लीजिएगा, सिंपल है, समझ में आ जाएगा। इतना क्लियर। अब देखने के लिए हम लोग क्या करेंगे तो एक दो चार्ट से एग्जांपल भी ले लेते हैं। जैसे कि पीवीआर हो गया, पीवीआर, पीवीआर को ओपन करा। पीवीआर पर यहाँ पर हमारा जो टाइम फ्रेम लगेगा वो होगा वन आवर का। अब वन आवर में क्या है कि फर्स्ट वन आवर की कैंडल का हमने यहाँ पर लो मार्क कर लिया, ठीक है, मेरा ये लो मार्क्ड है, ठीक है। आगे ये कैंडल बनी नहीं बनी हमें उससे मतलब नहीं है, बट फर्स्ट वन आवर की कैंडल का ब्रेकआउट यहाँ पर नीचे की तरफ हमको दिख रहा है कि प्राइस नीचे मूव डाउन कर रहा है। अब फिर से यहाँ पर हम पीवीआर का ही चार्ट अपना ओपन कर लेंगे। यहाँ पर जो हमारा टाइम फ्रेम रहेगा वो फिफ्टीन मिनट का रहेगा, हमने फिफ्टीन मिनट लगा लिया। अब फिफ्टीन मिनट पर भी हमारी जो सेम प्राइस है, प्राइस देखिएगा one eight five three point eight five, यहाँ पर one eight five three point eight five same है ना। यहाँ पर भी देखिए प्राइस हमारा नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर रहा है। ओके, ये फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम हो गया हमारा। यहाँ पर चार कैंडल पाँच बन गए और यहाँ पर सिर्फ एक कैंडल बनी है। और सेम यहाँ पर हम लोग पीवीआर को ओपन कर लेंगे, पीवीआर। अब three minutes time frame, sorry five minute का टाइम फ्रेम, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर भी क्या हो रहा है, जिस पर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, जिस पर हमें एंट्री लेनी है, वहाँ से भी प्राइस हमारा डाउन मूव दिखा रहा है। एक चीज़ याद रखिएगा, हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस बाद में मूव करेगा, लोअर टाइम फ्रेम पर पहले मूव करेगा। इसलिए आपको यहाँ पर कोई भी इंडिकेशन देख रहे हैं कि प्राइस हमारा ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, और इस लेवल पर आ जाने के बाद में जैसे ही आपका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, जो कि आपने यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम वन आवर के टाइम फ्रेम पर लो मार्क कर रखा है वो, तो जैसे ही प्राइस यहाँ पर आया हमने देखा कि इसने एक स्विंग तो बना दिया है बट इस स्विंग का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ नहीं किया। समझ पा रहे हैं ना, मतलब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर प्राइस जैसे हमारा one eight five three point eight five, यहाँ पर देखिए आवली पर कौन सा प्राइस है ये हमारा one eight five three point eight five, price इसके ऊपर गया है बट स्विंग को इसने ब्रेक नहीं किया है और यहीं से फिर ये नीचे की तरफ गिर गया।
इससे होता क्या है कि कंफर्मेशंस हमारे बढ़ जाते हैं। अब तीनों जगह पर एक ही तरह के प्राइस एक्शन चल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि तीनों जगह पर हम लोग जब अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो एक अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। कोई सिर्फ पीवीआर नहीं, आप यहाँ पर हम लोग चलिए एक हिंडाल्को ले लेते हैं। प्राइस क्या है हमारा four two eight point five zero, four two eight point five zero, मतलब यहाँ पर भी आपको ब्रेकआउट शो हो रहा है। सेम प्राइस एक्शन देखिए चल रहा है, यहाँ पर भी ब्रेकआउट और इस वाले चार्ट पर भी ब्रेकआउट, और यहाँ पर Hindalco time frame five minute breakouts, तीनों जगह पर एक ही तरह का प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ पर हम लोग जिस भी पोजीशन में जाना चाहते हैं, जिस भी साइड में जाना चाहते हैं, अगर आपको उस तरह के मोमेंटम दिख रहे हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो ये यूज़ होता है मल्टीपल स्क्रीन्स, तो सिर्फ शो ऑफ के लिए नहीं। बहुत से लोग हैं कि जो शो ऑफ के लिए लगा कर रखते हैं, हाँ पैसा है <laughs> पैसा है तो लगाए हुए हैं। हमारे पास तीन स्क्रीन्स हैं, सबसे ऊपर हमारी जो मॉनिटर होता है मेन मॉनिटर ऊपर में है और नीचे की तरफ हमारे दो मॉनिटर्स लगे हुए हैं। कई बार होता है कि अप साइड का मॉनिटर हम कुछ या फिल्म वगैरह देखनी तो उसका यूज़ कर ले रहे हैं, ड्यूरिंग दी ट्रेड चल रहा है, फंसे हुए हैं, रुके हैं साइडवे मार्केट तो ऊपर कुछ चल रहा है, या इवन न्यूज़ चल रही है तो न्यूज़ हम देख ले रहे हैं, या कोई मूवी देखनी है, कोई सीरीज़ देखनी है तो अप साइड की तरफ चल रहा है। दूसरे वाले चार्ट्स पर कभी कभी देखिए क्या होता है कि Whatsapp पर हमें कुछ रिप्लाई वगैरह करना होता है तो सेकेंड स्क्रीन पर ये चलता है, और जब हमें लगता है कि नहीं आज हम मल्टीपल स्क्रीन का यूज़ करेंगे तो फिर मल्टीपल स्क्रीन ऑन हो जाती हैं। अब ऐसा नहीं कि हमेशा ही हम यूज़ कर रहे हैं उसका, लेकिन अक्सर जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो तीन स्क्रीन्स हैं मेरे पास और इन तीनों ही स्क्रीन्स का यूज़ अपने पास हो जाता है। तो ये ओवरऑल हमने सेटअप आपको आज समझाने की कोशिश की, इसका लॉजिक क्या है थ्री स्क्रीन सेटअप का, प्लस इसके फ़ायदे क्या क्या हैं यूज़ करने के। दूसरा, और अगर आपके पास ऐसा कोई ब्रोकर नहीं है जो कि आपको इतनी सारी स्क्रीन यूज़ करने को नहीं दे रहा है तो उसका हैक क्या हो सकता है, उसकी ट्रिक क्या हो सकती है, वो हमने आपको बता दी। तो पूरी तरह से ये कॉम्बिनेशन बन चुका है। अगर आपको यूज़ करना है तो कल से जब आपकी मार्केट ओपन हो तो इस सिस्टम को आप यूज़ करो और आप प्रॉफिट बनाओ, बस यही उम्मीद हम आपसे करते हैं। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में काफ़ी सारे स्टॉक्स होते हैं जो कि अपने TELEGRAM CHANNEL के थ्रू हम आप लोगों तक शेयर करते हैं, आप उसको देख सकते हो। बहुत बार होता है कि हम व्यू बताते हैं, आप उसको सेल कर सकते हो या बाई कर सकते हो, है ना, उसके ऊपर आप अपनी एनालिसिस लगाओ। देखिए फिर से हम बोल रहे हैं, वहाँ कोई किसी तरह का कोई जैकपॉट वैकपॉट नहीं होता है। एक सिंपल से स्टॉक हम देंगे आपको ट्रेड करने के लिए, उसका लेवल हम मार्क करके देंगे, व्यू आपको रखना है उस स्टॉक के अंदर, वो स्टॉक का व्यू हम बता करके रख देंगे। लेकिन ये क्लियर हो जाता है, हेल्प उसके अंदर ये हो जाती है कि आपके पास स्टॉक आ जाएंगे, लेवल आ जाएंगे, आपकी एक दिशा निर्धारित हो जाएगी कि बाई साइड में ही देखना। तो आप, आप करते क्या हो कि जितने भी कंफर्मेशन है आप बाई साइड के लिए वेट करते हो, या अगर सेलिंग करनी है तो जितने भी कंफर्मेशन आप सेल साइड के लिए वेट करते हो करने के लिए। तो आप चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। Thanks and अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए thank you and we will meet again.